हलो दोस्तों आप मुझसे वाक्त फोगे सात में बैठ़े हैं में पिता जी और यह है मेरे माता जी सामने ये बाबी जी है पिष्टल कल हँआर यहां पर था चिरोगल का फेस्टाइबल और यहां पर आयते घेर सारे महमार कुछ गेस्ट है हमारे यहां पे तो उन गेस्ट के लिए हम कर रहे हैं कुछ स्पेशल डिश की प्रपरेशन क्योंकि कर उने बजाना भी है तो जो उनका ब्रेकफास्ट है सुबा का वो होगा हमारे घर में और आज हूं कहीं गय है ताओ जी के घर में हमारी गुआएं तो हम उनके लिए कर दाने वाले है इसके पिसके निकल रहा रहा है वारे वारे औरत की दाल है मार्श बोलते हम इसको और इससे क्या हो है हमारे सिड्डू की क्या है स्टफिंग होगी उसके दर इसको भरा जाएगा के संसरे और दोस्तो अब आप देसकते हैं कि इसके बाद अपीस रहे हैं माता जी पहाड़ों में एक मानैता होती हैं कि अगर हम सब मिल के काम करते हैं किसी काम को इसे अंटेशवहरा बनाते हैं तो काफ दुझा तेस्टी बनता हैं तो उस प्रथा को स्परंपरा को हम फॉलो करते हैं इसके बाar तरुट है मेरी और मैं भी यही rapat काम को करूँ का भुणा शाय August जिसे जो हम पheid को अभी ऑप किया स्टर लेmor in Amy अब तर्ण है मेरी पहड़ों की a caniada है अगर मेरी काम करते हैं और कुछches को तो काफी तेस्टी बनती है तो इस मायनतों को आगे बढ़ाते हुए मैं भी अब क्या कर रहा हूं जो उड़त की डाल है उसका पेस्ट बनाते हैं हम हरका स्टफिंग के लिए तो अब वो काम मेरे हमाले कर दिया गया है अब स्टफिंग कैसे करते हैं आपको वो भी दिखाएंगे फिर स्टीमर काम यूज करते हैं उसको पकाने के लिए उसके बाद घी के साथ परोसते हैं वह देशी लोकल घी हमारे भाड़ी गाय होती है उसके घी के साथ तावाज्यों बहुत टेस्टी रगता है आपको हम आपको बनाने के लिए सिंपल कहुं तो हम आटे का डो बना रहे हैं एंग्लिश स्टम डो है और आटा घूतना जिसे हम कहते हैं वह खर रहे हैं अभी इसमें इस्ट डाला था लोटे में अब इसको घुलने के लिए उसमें पानी डाल दिया है कोसा पानी अब इससे आठा काई आछ फूल जाएंगा यू यह आप देख पारे हैं इसमें गोला गया गया है लोटे yok पानी है ईससे आठा गैए धघ्रा जा रहा है इसे अच्छी तरह से क्या आई फर्मैंट हो जाएंगा फूल जाएंगा जिससे जो हमारे सिडू बनेंगे वो पनेंगे हलके sevenshy रखैर और इसके बाद इसको देंगे हम कुछ घंटो का rest, रखैर्ड जो हमारा स्टफिंग का material है, उरतड की दाल का जो पेस्ट बनाया था के लिए वो हमारे विल्मकुल रड़ी हो चुका है और इसके बाद हमारा डो भी रड़ी है जैसे ही हमारे लोगोर को रेस्ट मिल जाता है और उसके बाद हम यहाँ परаковी किलेंगे स्टीमर स्टीमर में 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 सिड्डू को पकाएंगे और आपको दिखाएंगे की स्टफिंग कैसे करते हैं अब दोस्तों आप दे सकते हैं अब यहां पर हमारे सीडू बनने की जो प्रक्रिया है वो पूरी शुरू हो चुकी है यहां पर अब सीडू बनने के लिए इसमें स्टफिंग कर दी है और यहां लगा हुआ है चुलें पर परकार ये पहला सीडू बन के त्यार इसको रख़िया है, सीडू मेकर में और इसी प्रकार से इस पूरे सीडू मेकर को फिल किया जाएगा और उसके बाद़ उसको लगाया जाएगा स्टीमर पर पकाने के लिए इस प्रकार्स इस प्रोसेस को बार बार दोहराया जाएगा जब तक कि पूरे सिड्डू बनके स्टेफिंग भरके त्यार नहीं हो जाता है तब तक कि इसको रखेंगे हैं यहाँ पे स्टेमर में स्टेफिंग आपको बहुत ही साफजानी से करनी होती है क्योंकि सिड्डू के फटने का भै बना रहता है और जिससे कि आपके जो सिड्डू हो खराब हो सकते हैं अब देखें आपकी लास्ट सिड्डू हैं जिसको हम इस स्टेमर में रखेंगे और उसके बाद जो हमने चुला जलाया हुआ हैं इसमें पानी बॉयल किया हुआ हैं तो इसकी स्टेम में यह पकने के लिए हम इसको रखतेंगे कुछ टैम के लिए यह है लास्ट सिड्डू इस्टीमर के लिए जो आप देख पा रहे हैं इसकी स्टाफिंग पूरी हो चुकी हैं अब इसको हम प्लेस करेंगे इस्टीमर में बहुत ही साफधानी से अब आप देख पाएंगे कि इसे हम कैसे खुलतेवे पानी की उपर प्लेस किया है अब इ जिस प्रकार सी दुकान में आपने बन खाये होगी यह बिवकुल वैसे बनता है जैसे ही यह पके त्यार हो जाता है हम कोशिश करेंगे आपको सिड्डू दिखाने की हमरी सिड्डू है वो बन के कैसे त्यार होगे हैं फिलाल इसको हम छोड़ेंगे अभी लो फ्लेम पे ज जागरी उसका में एक मिक्चर बनाते है स्टाफिंग के लिए तो अब हम सिड्डू बना रहे हैं अब सिड्डू हो रही है इसमें मेठे वाले टेहें यह काफी फ्लक्वी से बने हुए फूले वे बने हुए है क्योंकि इसमें हमने यूज किया था एस्ट का और हमारे सिड अभी तक हमारे महमान नहीं आये हैं और मुझे जाना है अपने दोगरी जहाँ पर मुझे है काम आज हम लाईगों पर मटर इसलिए शाम तक खाने का नसीब होगा यदि यह कुछ बचते हैं तो आपको हम जरूर दिखाएंगे फिलहाल हम जा रहे हैं खेत के लिए क्यूंकि तो गाओं का शेडूल है काफी बीजी रहता है वो कहते हैं ना दाने दाने पर लिखाए खाने वाले का नाम तो आज अपने भगी में अभी तक तो नहीं है ताजा ताजा खाना साम तक बचता है तो आपको जरूर दिखाऊंगा दोस्तों हमारे सिड्डू भी तक नहीं प कि मैंने उसको सर्व नहीं किया उसको खाया नहीं बस वही चीज की कमी रह गई थी सच मताओं वो मुझे भी नसेब नहीं हुआ क्योंकि मुझे आना पड़ा अपने खेत यहां पे मटर बेजने के लिए इसलिए मेरे भग्ये में वो सिड्डू खाना नहीं था इसलिए सच कि आगे सिनने दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम और सिड्डू की बजाए हमने खाये आज थेतों में धूल और भाई लोगो आप हमें मत जाना भूल थैंक्स पर वाचिंग और सी यू सून इन नेक्स वीडियो